हेलो एवरीवन, आज के revision और ब्रेन स्टॉर्मिंग सेशन में आपका स्वागत है। हम लोग इस वीडियो में हम लोगों ने एक महीना में जितना भी पढ़ा है उन सभी चीज़ों को रिवाइज करने की कोशिश करते हैं। तो हम लोग शुरू करते हैं आंध्र सॉरी अरुणाचल प्रदेश से। आपको बताना है कि अरुणाचल प्रदेश में हमने क्या-क्या हिल्स और पिक्स पढ़े थे, क्या आपको याद है? डाफला हिल्स फर्स्ट, सेकंड आप लोग बताइए मीरी हिल्स, थर्ड बताइए आबोर हिल्स, फोर्थ बताइए मिसमी हिल्स। ये चार हिल्स हमने पढ़ा था। और इसके साथ ही साथ एक आप लोग बताइए इसका हाईएस्ट पीक क्या है अरुणाचल प्रदेश का? कांगटो पीक, क्या आपको याद है ये? आप लोग नेक्स्ट बताइए कि इस अरुणाचल प्रदेश का, हाँ, इस अरुण, इस अरुणाचल प्रदेश में आपने क्या-क्या नेशनल पार्क्स पढ़े थे? फर्स्ट आपने पढ़ा था माउलिंग नेशनल पार्क, क्या याद है आप लोग को? दूसरा क्या पढ़ा था आपने? दूसरा पढ़ा था नामदफा नेशनल पार्क। इस नामदफा नेशनल पार्क जो है वो हमने कहाँ पढ़ा था बताइए? मिसमी हिल्स के साथ, ठीक है। यहाँ से एक रिवर निकलती थी, क्या आपको याद है? नोवा ओके। अब यहाँ के स्पेसीज क्या आपको पता है? याद कीजिए। और क्या पढ़ा था? क्लाउडेड लियोपार्ड। अब बताइए आप लोग, इस जो माउलिंग नेशनल पार्क है, इस माउलिंग नेशनल पार्क में हमने क्या पढ़ा था? हमने दो स्पीसीज पढ़ा था, मैं यहाँ लिया, ठीक है, इधर क्या माउलिंग नेशनल, बताइए।
रेड पांडा पढ़ा था हमने। और क्या पढ़ा था हमने? टकीन, ठीक है। एक रिवर हमने पढ़ा था यहाँ, इस रिवर का नाम था जोम रिवर। क्या आप लोग को याद आया इतना? के साथ ही साथ चिरिंग और जितने भी ओंग थे जैसे क्रोबोंग, आपका सिमोंग, ये सभी जो है इसी रिवर्स में थे। और ये तो हमने दो नेशनल पार्क पढ़ा, एक तो हमने देखा माउलिंग नेशनल पार्क, दूसरा देखा नामदफा नेशनल पार्क। इसके साथ ही साथ, इसके साथ ही साथ प्लस मैंने किया, दो हमने पढ़ा था इसमें टाइगर रिजर्व्स, एक था पखुई टाइगर रिजर्व, दूसरा क्या था बताइए? वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है। तो क्या क्या हमने देखा? डाफला हिल्स, मिरी, आबोर, मिसबी, कांगटू, माउली, नामदफा और साथ ही साथ यहाँ देखिए पखुई और कामलिंग। आप लोग एक काम कीजिए, आप लोग कमेंट बॉक्स में अरुणाचल प्रदेश के जितने भी आपने जो भी चीज़ पढ़ा है, जो जो आपको याद आए, आप एक सीरीज़ में इस तरह से, जिस तरह से मैंने लिखा है उस तरह से आप लोग कमेंट कीजिए। फिर हम लोग आते हैं, अब हम लोग आएंगे, ठीक है, दिख रहा है आप लोग को नागालैंड में। तो आप लोग बताइए कि नागालैंड की जब हम बात करेंगे तो नागालैंड में हमने क्या पढ़ा था, क्या आपको याद है? नागा हिल्स, इसके साथ ही साथ इसके हाईएस्ट पीक क्या था? हाईएस्ट पीक था सारा माटी, ठीक है। अब आप लोग बताइए इस नागालैंड में जो हमने पढ़ा था नेशनल पार्क, उस नेशनल पार्क को आपको लिखना है इस पर, ठीक है, क्योंकि दो चीज़ें तो हमने देख लिया। एंड थर्ड वन थी क्या क्या स्पेसीज हमने पढ़ा था यहाँ, क्या आपको याद है? गिबॉन, गोल्डन लंगूर, हॉर्नबिल। इस तरह से आप लोग एक काम कीजिएगा, नागालैंड आप लोग अपने दिमाग में उठाइए और क्या क्या आपको नागालैंड के बारे में पता है उन सभी चीज़ को आप लोग लिखिए। और एक सबसे अच्छा ऑप्शन, आप मेरे कमेंट बॉक्स में इस, इन सभी चीज़ों को लिखिए, ठीक है, मेरे कमेंट बॉक्स में। और कोशिश कीजिए कि सभी एंटिटीज़ आपने लिख दिया हो और जो जो चीज़ आपने नहीं लिखा उस चीज़ को आप लोग practice कीजिए ताकि हर एक चीज़ आपको दिमाग में रहे। तो हमने नागालैंड में क्या क्या पढ़ा? हमने नागालैंड में एक तो उनके हिल्स का हाईएस्ट पीक और उसका नेशनल पार्क, और नेशनल पार्क के हमने एंटिटीज़ क्या क्या मिलता है वहाँ, इन चीज़ों को भी हमने देख लिया। अब हम लोग आते हैं थर्ड, थर्ड आते हैं हम लोग मणिपुर पे, ठीक है, मणिपुर। बताइए मणिपुर में हमने क्या पढ़ा था? सबसे पहले उसका हाईएस्ट पीक जो था क्या था? माउंट, क्या आपको याद है कि नहीं है कि माउंट ईसो जो है वो मणिपुर का हाईएस्ट है। इसके अलावा हमने यहाँ पे दो, यहाँ पे लिख रहा हूँ, कीबुल लामजाओ नेशनल पार्क, ठीक है। इसमें हमने क्या पढ़ा था? एक तो डांसिंग डियर मिलता है, कोई दिक्कत है। दूसरा हमने क्या पढ़ा था इसमें? फ्लोटिंग नेशनल पार्क हम लोग कहते हैं, पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? और एक चीज़ इसमें क्या पढ़ा था? प्लस किया हमने लोकतक लेक, इतना याद है आप लोगों को? इसके अलावा हमने क्या पढ़ा था? एक क्या सिरोही नेशनल पार्क, और इसमें हमने एक फ्लावर पढ़ा था, क्या आपको नाम याद है? सिरोही, ठीक है, इतना आप लोगों को याद है तो मैं अब आप लोगों को नेक्स्ट ले जा रहा चाहता हूँ, और नेक्स्ट में ले जा रहा हूँ, उसका नाम है मिजोरम। बताइए मिजोरम में हमने कुछ माउंटेन पिक्स पढ़े थे और माउंटेन हिल्स, याद है? हाईएस्ट पीक बताइए आप लोग मिजोरम का।
ब्लू माउंटेन। देखिए मैं दिखा रहा हूँ आप लोगों को, ठीक है। मिजोरम का क्या हाईएस्ट पीक हुआ, मैं पेन चेंज कर रहा हूँ, ब्लू माउंटेन। मणिपुर का माउंट आइसो, और नागालैंड का तारामाटी, और यहाँ देखिए अरुणाचल प्रदेश का कांगटो। कोई दिक्कत? मैं आगे आप लोगों को दिखा रहा हूँ। ये तो हमने पढ़ लिया, एक तो मिजो हिल्स, एक हमने पढ़ लिया ब्लू माउंटेन। अब बताइए इसके नेशनल पार्क क्या आपको याद है? तो ज़्यादा है मुरलेन नेशनल पार्क क्या आपको याद आया? फांगपुई नेशनल पार्क, ठीक है। इस मुरलेन में क्या पाया जाता था? मुरलेन से आप एसोसिएटेड रिवर बताइए। तुईपुई रिवर। और बताइए क्या आपको इससे याद है? क्या आपको इससे स्पेसीज बताइए आप लोग। ठीक है, याद है ब्लैक जायंट स्क्वायरल। अगर मैं फांगपुई नेशनल पार्क की बात करूं तो हमने यहाँ तीन स्पेसीज पढ़े थे, आप लोग बताइए याद है आप लोग को? रोगोबेन, रेगो पेन, दूसरा बताइए एक नेशनल एनिमल मिजोरम का बताइए, नेशनल पक्षी बर्ड जिसको हम लोग बोलते हैं, ह्यूम्स। ये क्या है? यह है नेशनल बर्ड, कहाँ का? मिजोरम का। तो इतना हमने कर लिया तीन चीज़ें। अब मैं आपको बता रहा हूँ, एक आप लोग बताइए, मेघालय हम लोग आते हैं, ठीक है। मेघालय, मेघालय में बताइए आप लोग कि आपने क्या क्या पिक्स पढ़े थे? गारो और खासी और जयंतिया, याद है? हाईएस्ट पीक आपने क्या पढ़ा था?
शिलोंग पीक। अब बताइए क्या क्या माउंटेन्स हमने इसमें पढ़े थे? माउंटेन्स तो हमने, मैंने आप लोगों को डिस्कस कर लिया। क्या क्या नेशनल पार्क्स हमने पढ़ा था इस मेघालय में? दो, नोकरेक नेशनल पार्क, इससे रिलेटेड रिवर बताइए। गोनेश्वरी रिवर। और बताइए कुछ याद है इसका स्पेसीज के बारे में, ये किन किन जगह पे पाया जाता था? जो इन गारो हिल्स मैंने बताया, इसी के आसपास ये जो ये नेशनल पार्क है, ठीक है, नोकरेक नेशनल पार्क। क्या यहाँ पे एशियन गोल्डन कैट पाया जाता है? याद है कुछ? क्या पाया जाता है? इंडियन एलिफेंट, ठीक है। सेकंड आ रहे हैं हम लोग, सेकंड में यहाँ ला रहा हूँ, ठीक है। सेकंड आप बताइए पार्क, बाल अक्रम नेशनल पार्क, ठीक है। इससे एसोसिएटेड रिवर बताइए आप लोग, सिमसंग रिवर, ठीक है। और इसी को क्या हम लोग कहते हैं और? सोमेश्वरी, ठीक है। अब बताइए एक स्पीसीज मैं बता रहा हूँ यहाँ पे मिलता है, वो है रेड पांडा। अरुणाचल प्रदेश का एक पार्क है जहाँ पे रेड पांडा मिलता है, आपको उसका नाम बताना है यहाँ पे, माउलिंग नेशनल पार्क मिलता है। और इसके अलावा क्या मिलता है वहाँ पे इस रेड पांडा, पांडा के अलावा? रेन। हो गया, हमने रेड पांडा भी देख लिया। और क्या मिलता है बता सकते हैं कुछ, कुछ आइडिया आप लोगों को? स्टाम्प टोल्ड बंदर का एक स्पीसीज हमने पढ़ा था, प्लस एशियन एलिफेंट। आप लोग कमेंट बॉक्स में हर एक स्टेट्स का आप लोग लिख के मुझे बताइए, ताकि आपको याद रहेगा। जब भी आप revision कीजिएगा ना तो इसी तरह से कीजिए। अरुणाचल प्रदेश स्टेट को उठा लीजिए और क्या क्या आपको पता है वहाँ नेशनल पार्क क्या पता है, क्योंकि हम अभी सिर्फ नेशनल पार्क और जनरली रिवर्स इसी को देख रहे हैं। एक मैंने अरुणाचल प्रदेश में जब मैंने आपको बताया, इस अरुणाचल प्रदेश से ये जो ब्रह्मपुत्र रिवर जाती है तो एक वहाँ पास मिलता है, क्या उस पास का नाम आपको याद है?
जोंग याब पास, ठीक है। कौन कौन किस रिवर की हमने बात की? हमने बात की ब्रह्मपुत्रा की। अब आप बताइए कि कहाँ से ये ओरिजिन है ब्रह्मपुत्रा रिवर की, क्या आपको याद है? केम युंग तुंग काट रहा हूँ, ग्लेशियर से है। उसके बाद ये कहाँ जाती है, कहाँ से निकलेगी? ये तिब्बत से निकलेगी, फिर कहाँ जाएगी? अरुणाचल प्रदेश में जाएगी। किस पास के थ्रू? जोंग याब पास। फिर यहाँ पे कुछ इसका ट्रिब्यूटरीज है, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, दिहांग, दिबांग, याद आ रहा है आप लोगों को? लोहित। इस तरह से आप लोग कमेंट बॉक्स में हर एक टॉपिक में जो बता रहा हूँ उन सभी को आप लोग बताइए। धनश्री, सुबनसिरी, कामेंग, याद आ रहा है कुछ? मानस, रेडाक रिवर, रेडाक, रेडाक, जल ढाका, तीस्ता, फिर कहाँ जाएगी? जमुना बन जाएगी। और जब जमुना बनेगी तो क्या होगा? पद्मा प्लस जमुना मिलके बन जाएगा मेघना रिवर, ठीक है। तो हम कहाँ पे थे अभी? हम लोग देखिए मेघालय तक थे, अब हम लोग आगे आ रहे हैं और हम लोग त्रिपुरा को देखेंगे। त्रिपुरा के आप लोग पासेस बताइए कि हमने त्रिपुरा में हाईएस्ट पीक क्या पढ़ा था? बैटलिंग शी, तो याद है? अब आप लोग इस त्रिपुरा में हमने दो पार्क पढ़ा था, उस पार्क का नाम बताइए। Rajbari national park and second क्या पढ़ा था हमने? क्लाउडेड लियोपार्ड नेशनल पार्क। इस राजबारी में हमने क्या पढ़ा था?
क्या हमने पढ़ा था फोर के बारे में? और साथ ही साथ हमने बताया था कि एक कृष्णा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये यहाँ पे इसी से एसोसिएटेड है, जुड़ा हुआ है। क्या आप लोग याद आया? एक क्वेश्चन बताइए आप लोग, मैं पूछ रहा हूँ, ब्रह्मपुत्र रिवर का तिब्बत में क्या नाम है? जैसा हमने देखा कि ब्रह्मपुत्र का बांग्लादेश में आके जमुना नाम हो जा रहा है, तो तिब्बत में क्या है? तिब्बत में इसका नाम है यारलुंग। एक तो आप लोग बोल सकते हैं जांगबो या सांगबो, सांगपो, यारलुंग सांगपो रिवर। ठीक है, तो हमने त्रिपुरा भी देख लिया, हमने अरुणाचल प्रदेश देखा, उसके बाद हमने नागालैंड देखा। तो अब बताइए अरुणाचल प्रदेश प्लस नागालैंड, इन दोनों के बीच एक रेंजेस पाया जाता है, तो क्या बोलते हैं? पटकाईबुम रेंज। कुछ याद आया आप लोग को? तो हमने नागालैंड भी देख लिया, हमने मणिपुर देखा, हमने फिर मिजोरम देखा, कि मेघालय देखा, मिजोरम भी देखा हमने, मेघालय भी देखा और हमने त्रिपुरा भी देखा। अब हम लोग आते हैं असम पे, और असम में बताइए कि क्या-क्या पिक्स आपने पढ़ा था, तो याद है आप लोगों को? तो आप लोग उसको बताने का कोशिश कीजिए। मैं यहाँ लिख रहा हूँ कलर चेंज करके। मिकिर हिल्स, क्या आप लोगों को याद है मिकिर हिल्स के बारे में कुछ? ये सभी असम के हैं। और इसके साथ ही साथ आप लोग अब असम का जितने भी नेशनल पार्क्स हैं उसको बताइए। डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क, फिर बताइए काजीरंगा नेशनल पार्क, फिर बताइए, फिर बताइए ओरांग नेशनल पार्क, फिर बताइए मानस नेशनल पार्क। कुछ याद आया? चलिए इससे मैं कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें पूछ रहा हूँ, आप बताइए। इस ओरांग रिवर से एक रिवर एसोसिएटेड है, उसका नाम क्या है? बेलसरी रिवर। और कौन से स्पीसीज पाई जाती है? हॉग, पिग्मी हॉग, ठीक है। आप बताइए, जो मैंने आपको बताया डिब्रू सिखो साइखोवा, यहाँ पे से आ रहा हूँ, इस डिब्रू साइखोवा से एसोसिएटेड रिवर, क्या आपको लोहित रिवर याद है? ब्रह्मपुत्र रिवर की ट्रिब्यूटरीज वो है, और साथ ही साथ खुद ब्रह्मपुत्र रिवर भी है, ब्रह्मपुत्र रिवर, ठीक है, इतना हो गया। एसोसिएटेड स्पीसीज भी बता दीजिए, स्लॉथ बियर, क्या रेड पांडा याद है ना, दो के साथ एसोसिएटेड है अभी तक हमने अभी तक जितना देखा। अब आप लोग बताइए, नामेरी तो ठीक है, नामेरी में कुछ खास नहीं है, एलिफेंट पाया जाता है, इसबिल पाया जाता है। एक इंपॉर्टेंट है मानस, जो मैंने बताया आपको, मानस से खुद एक, खुद एक रिवर एसोसिएटेड है जिसको हम लोग बोलते हैं मानस रिवर। इसके अलावा क्या क्या मिलता है यहाँ पे? बंगाल फ्लोरिकन मिलता है, ये तो आप लोगों को याद होगा। काजीरंगा में क्या क्या मिलता है? Indian rhinoceros, wild water buffalo, swamp deer जो बारहसिंघा है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप लोगों को पता होगी। तो हमने लगभग एक ओवरव्यू देख लिया, नागालैंड देख लिया, मिजोरम, सब कुछ हमने देख लिया। एक बाकी रह गया लग रहा है, मिजोरम, ये आपका सिक्किम बाकी रह गया क्या? तो सिक्किम को हम देखते हैं। मैं यहाँ आ रहा हूँ, कलर चेंज, सिक्किम, सिक्किम में एक पीक पढ़ा था, आपको काजीरंगा पीक याद है? वो जो नेशनल पार्क है उसका नाम भी था काजीरंगा नेशनल पार्क। ये हो गया, हमने ब्रह्मपुत्र भी देख लिया। आप बताइए आप लोग कि मैं यहाँ पे आ रहा हूँ और देखिए मैं यहाँ लिख रहा हूँ, ठीक है, Indus river system north to south का जितने भी रिवर्स हमने पढ़े थे उसका अरेंजमेंट आपको लिखना है यहाँ पे, ठीक है। आप लोग कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दीजिए, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। सबसे ऊपर है इंडस रिवर, है कि नहीं है? फिर आप लोग बताइए इंडस के नीचे क्या आएगा? फिर फिर, फिर ब्यास एंड एट लास्टली सतलज। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम है तो बताइए आप लोग, क्या इसमें भी किसी को प्रॉब्लम है? इस इंडस रिवर का फ्लोइंग रीजन आपको पता है, तिब्बत से निकलती है, कहाँ जाएगी? जम्मू कश्मीर होते हुए पाकिस्तान चली जाएगी। इस सतलज का बताइए आप लोग, तिब्बत से निकलेगी, हिमाचल प्रदेश के एक पास है, उस पास का आप लोग नाम बताइए कि किस हिमाचल प्रदेश के किस पास से ये गुजरती है। उस पास का नाम है शिपकी ला पास, ठीक है। और फिर कहाँ जाएगी? हिमाचल प्रदेश के बाद पंजाब चली जाएगी और फिर पाकिस्तान चली जाएगी। यहीं से दो रिवर ब्यास और रावी निकलती है, जो कि रोहतांग पास से निकलती है और हिमाचल प्रदेश से दोनों निकलेगी क्या। लेकिन ये जो ब्यास रिवर है वो पंजाब में जाके सतलज में मर्ज कर जाती है और ये जो है पंजाब के बाद कहाँ चली जाएगी? पाकिस्तान में, कोई शक। और चिनाब रिवर जो है वो हिमाचल प्रदेश के बड़ा लचला पास से निकलेगी, एकमात्र हिमाचल प्रदेश का रिवर है तो जम्मू एंड कश्मीर जाएगी। देखिए ये दोनों जगह गई है जम्मू कश्मीर, ये भी नहीं गई है, यहाँ पर जम्मू कश्मीर नहीं है, यहाँ भी नहीं है, डायरेक्ट नीचे पंजाब से फ्लो हुई है। और फिर जम्मू कश्मीर के बाद जो है वो पाकिस्तान। और झेलम जम्मू एंड कश्मीर से निकलेगी और फिर कहाँ जाएगी? और नेचुरल बाउंड्री बनाते हुए इंडिया और पाकिस्तान के बीच, आप लोगों को पता है सर, हाँ पाकिस्तान चली जाएगी। ये एक तरह से हो गया, हमने नॉर्थ टू साउथ अरेंजमेंट भी देख लिया इसका, ठीक है। एक सेकेंड, हाँ इस सतलज रिवर का ओरिजिन भी आपको पता है, बताइए आप लोग आंसर इसका देने की कोशिश कीजिए। आर से नाम था, याद आया? राकस ताल। बाकी सबका ओरिजिन भी आपने देख लिया लगभग। चिनाब को आपको पता है एक चीज़ मैं यहाँ लिख रहा हूँ, चंद्रा प्लस भागा, क्या ये तो हो गया ये। अब यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ गंगा रिवर सिस्टम, ठीक है। हम लोग पढ़ेंगे अब गंगा रिवर सिस्टम को। तो आप बताइए गंगा रिवर सिस्टम में कुछ चीज़ें, बंदरपुछ।
याद है? फिर Gomukh, Kedarnath and Badrinath, Yamunotri glacier, Gangotri glacier, Mandakini and Alaknanda. Alaknanda plus Dhauli Ganga मिला के विष्णु प्रयाग, अलकनंदा प्लस नंदाकिनी मिला के नंद प्रयाग, अलकनंदा प्लस पिंडार रिवर मिला के कर्णप्रयाग, फिर अलकनंदा प्लस मंदाकिनी मिला के बताइए रुद्रप्रयाग, अलकनंदा प्लस गोमुख जिसमें भागीरथी निकलती है वो मिला के देवप्रयाग, और एट लास्टली इसके बाद गंगा बनेगी प्लस फिर यमुना मिलेगी, ठीक है, इधर से सरस्वती और इधर से त्रिवेणी, त्रिवेणी संगम, ये भी पढ़ लिया। और इस प्लेस को क्या बोलेंगे? प्रयाग राज, ठीक है, ये हमने पढ़ लिया। अगर हम इधर की बात करें, मान लीजिए कि इसके ट्रिब्यूटरीज की बात करें, तो दो तीन चीज़ तो आप पहले याद रख लीजिए। क्या आपको ट्रिब्यूटरीज में आप लोग फिर से कमेंट कीजिए, हर एक चीज़ को आप लोग कमेंट कीजिए एक लाइन से बता के। राम गंगा याद आया, गोमती एक ट्रिब्यूटरी जिसकी साई है, फिर हम घाघरा पढ़ेंगे, इसकी कुछ ट्रिब्यूटरीज हमने पढ़ी थी, क्या क्या पढ़ी थी? टीला, फेरी, सेती जो नेपाल से आती है, इसके अलावा काली गंगा हमने इसी को पढ़ा था, सरयू हमने इसी को पढ़ा था, शारदा, और साथ ही साथ और एक ट्रिब्यूटरी हमने राप्ती पढ़ा था। तो गोमती भी हो गया, घाघरा भी हो गया, फिर आएगा गंडक, इसमें एक काली गंडक, और बताइए नीचे आ रहा हूँ, ठीक है, त्रिशूल गंगा।
फिर बताइए आप लोग नेक्स्ट ट्रिब्यूटरीज, बूढ़ी गंडक, बूढ़ी गंडक, फिर कोसी, महानंदा। अगर हम लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज की बात करें तो यमुना, सोन, सोन की ट्रिब्यूटरी बताइए आप लोग, क्या आपको याद है? रिहांद, साउथ कोयल, इस तरह से याद आप लोग दिमाग में रखिए, ठीक है। पुनपुन, एक डिस्ट्रीब्यूटरी हमने पढ़ा था, याद है? मैं डिस्ट्रीब्यूटरी को यहाँ से लिख रहा हूँ, डिस्ट्रीब्यूटरी हुगली रिवर, और हुगली रिवर से क्या मर्ज करती है आके? दामोदर, जो कहाँ से निकलेगी? छोटा नागपुर, ठीक है, इतना याद आया। और जहाँ पे मिलेगी, एक तो फरक्का ब्रिज हमने पढ़ा था इससे, और एक हमने इसमें हल्दिया पोर्ट भी पढ़ा था, हल्दिया पोर्ट। क्या आप लोग कितना याद आया? इसके बाद हमने क्या पढ़ा था इसमें? हमने इसमें पढ़ा था गंगा चली गई बांग्लादेश में, और बांग्लादेश में जाके पद्मा बन गई, पद्मा प्लस जमुना मिलके मिलके मेघना बन गया। क्या आपको इतना याद आया? अब देखिए हिमालयन सिस्टम चार, trans Himalaya, greater, lesser, Shivalik. Trans Himalaya की अगर हम लोग बात करें तो काराकोरम रेंज याद है, केटू रेंज, गशेरब्रुम क्या याद है आप लोगों को, लद्दाख, जांस्कर, इसके बाद ग्रेटर हिमालय, नंगा पर्वत, जम्मू कश्मीर और लद्दाख के एरिया में नंगा पर्वत, P R B A T पर्वत। इसके बाद हम लोग उत्तराखंड में मान लीजिए आ रहे हैं, उत्तराखंड में हमने क्या क्या पढ़ा था, मैं यहाँ से ले रहा हूँ, यहाँ से लिख रहा हूँ, ठीक है।
बंदरपूछ, ठीक है, एक यहाँ पे मैं बता रहा हूँ जांस, सॉरी कैलाश रेंज, ये भी ट्रांस हिमालय में ही आता है, ठीक है। अब मैं आ रहा हूँ केदारनाथ, मैं कहाँ देखा, बंदरपूछ लिखा है ना अभी तक। बंदरपूछ के बाद केदारनाथ, बद्रीनाथ, नंदा देवी, इस तरह से दिमाग रखिए। आप लोग हिमाचल प्रदेश आइएगा, आप लोग दिमाग रखिए हिमाचल प्रदेश में क्या क्या पढ़ा हमने, उत्तराखंड में क्या क्या पढ़ा, उत्तराखंड में क्या क्या पासेस पढ़ा था, ठीक है। फिर हम लोग इस तरह से आप लोग आगे बढ़ते जाइए, ठीक है। तो ये नंदा देवी हमने देखा, तो बंदरपूछ देखा, केदारनाथ देखा, बद्रीनाथ देखा, नंदा देवी देखा एंड त्रिशूल। क्या इसके बाद कहाँ जाएंगे, हाँ यहाँ गए। इसके बाद हम लोग जाएंगे, कलर चेंज कर लिया मैंने, फिर प्लस गए, नेपाल के कुछ रीजन्स में है हमारे हिमालय की कुछ चोटी है ना, धौली गंगा, फिर अन्नपूर्णा, सारे एक एक एंट्रीज को आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिए ताकि आपको revision होगा। मैं आप, अपने लिए नहीं बोल रहा हूँ, मैं आप लोगों के लिए बोल रहा हूँ। क्या गौरी शंकर, क्या क्या मैंने लिख लिया, मुझे खुद देखने दीजिए। धौली गंगा लिख लिया मैंने, अन्नपूर्णा, गौरी शंकर, ठीक है। एवरेस्ट क्या आपको लोग याद है, साथ ही साथ मकालू। इसके बाद हमने सिक्किम में देखा था कंचनजंगा, सी एच करके कंचनजंगा, और एक हमने पढ़ा था अरुणाचल प्रदेश में, तो क्या नाम था बताइए आप लोग, नामचा, अब नामचा बड़वा, ठीक है। इसके बाद हम लोग आएंगे लेसर हिमालय में, पीर पंजाल रेंज, याद आ रहा है। फिर हमने क्या पढ़ा था, धौलाधार रेंज। मैंने धौलाधार और धौलागिरी में कुछ कन्फ्यूजन आप लोग मत कीजिएगा, इस चीज़ को आप लोग ध्यान दीजिए, ठीक है। फिर हमने इधर आए तो हम क्या पढ़े, इसी में नाग तिब्बा, फिर मसूरी रेंज, कुमाऊं रेंज, फिर महाभारत रेंज, महाभारत रेंज, और ये महाभारत रेंज कहाँ आते हैं? आता तो नेपाल में है, लेकिन ये लेसर हिमालय का पार्ट है। फिर हमने जो है वो शिवालिक देखा था। क्या इतना आप लोगों का हो गया क्लियर टोटल? तो हमने गंगा भी देख लिया, हमने हिमालय सिस्टम भी देख लिया हमने। अब पासेस में आ जाते हैं। पासेस में क्या, जम्मू कश्मीर, मैं थोड़ा सा फिर से इसको अच्छा से लिख रहा हूँ, थोड़ा मैं पेज ले रहा हूँ, ठीक है। चलिए अब लोग पासेस को बताइए कि पासेस में हमने किस तरह से पढ़ा था। क्या आपको बनिहाल पास याद है, किसको किसको जोड़ती है? क्या आपको जोजिला पास याद है? हम्म? और क्या आपको पेंसिला पास याद है? बुर्जिला पास याद है? याद होगा सर, इससे नीचे, हाँ इससे नीचे जाएगा, ठीक है। तो अब बताइए आप लोगों को क्वेश्चन है कि इस जो बनिहाल पास हमने पढ़ा अभी, ये बनिहाल पास किसको किसको जोड़ेगी, ठीक है। पहला लिखिए, फिर आप लोग जोजिला लिखिए, फिर आप लोग पेंसिला लिखिए, फिर आप लोग बुर्जिला लिखिए। इस तरह से आप लोग सारे चीज़ों को लिखिए। जम्मू कश्मीर एंड श्रीनगर, ठीक है, जोजिला पास, श्रीनगर एंड कारगिल, फिर पेंसिला, कारगिल एंड कश्मीर वैली। और बुर्जिला की बात करें तो फिर मैं लिख रहा हूँ कारगिल एंड गिलगिट। फिर क्वेश्चन दो आपको मैं पूछ रहा हूँ, एक तो मैं बता रहा हूँ फोटुला पास, और मैं दूसरा क्वेश्चन आप लोगों को दे रहा हूँ वो है खारदुंगला पास। फोटोला पास को आप लोग बताइए। Kargil and Kargil and Leh, and ये last Leh and Nubra valley, ठीक है। क्या हिमाचल प्रदेश के पास सबको याद है? रोहतांग पास, बाड़ा लाचला पास, और साथ ही साथ सिप किला पास। इतना तो आप लोगों को याद होगा इन सभी चीज़ें। इसके साथ ही साथ आप लोग बताइए कि क्या आप लोगों को, हम्म, कौन एरिया का पूछा, सिक्किम का पूछता हूँ। सिक्किम के पास है याद, सिक्किम के पास से याद है जेलेपला, नाथुला, उत्तराखंड के बताइए, माना, नीति, लिपू, हंगला पास, ये सभी चीज़ें आप लोगों को याद होगी। यदि मैं पूछूं कि आप लोग बताइए असम के, असम के पासेस, तो बुमला पास, सेला पास, बॉमडिला पास, ये सब याद आया। अगर आंध्र प्रदेश एंड ये जो म्यांमार के बीच का मैं पास पूछूं तो जिपू पास, क्या आप लोगों को याद है? अगर मैं यहीं पे मणिपुर मतलब इम्फाल से अगर मैं बोल दूं कि आपको जाना है म्यांमार, तो एक पास मिलेगा, इसका नाम क्या है? तोजू पास। ये सभी चीज़ें आप लोग पढ़े हैं। आपने भाभर, तराई, बांगर, खादर, ये सब चीज़ें भी मैंने आप लोगों को पढ़ा दिया है। तो इन सब चीज़ों में भी आप लोग कंफ्यूज मत कीजिएगा और इन सब चीज़ों को भी आप लोग ध्यान दे के पढ़िए। अब मैं थोड़ा सा पेनिनसुलर इंडिया में आ रहा हूँ और इस पेनिनसुलर इंडिया में मैं जो क्वेश्चन पूछूंगा उन सभी चीज़ों को आप लोग बताने की कोशिश कीजिए, ठीक है। एक तो राजस्थान में अरावली रेंज, क्या याद है? गुरु शिखर हाईएस्ट पीक, कुछ याद आया? गुजरात की बात करूं तो कच्छ पेनिनसुला एक है और कटिवार पेनिनसुला दो पार्ट है पेनिनसुला का। अगर पिक्स की बात करूं <coughs> सॉरी, तो मांडव हिल्स, इसके साथ ही साथ गिर रेंज, गिरनार रेंज। अगर मैं मध्य प्रदेश की बात करूं तो क्या आपको याद है विंध्याचल, इसके बीच से एक रिवर निकली है Narmada, flow east to west, और नीचे सतपुड़ा रेंज का ईस्टर्न एक्सटेंशन क्या कहलाएगी? खैमूर रेंज, इसका ईस्टर्न, ईस्टर्न एक्सटेंशन मैकाल रेंज, इसके बीच में एक पिक आएगा, हाईएस्ट पीक जो है यहाँ का धूपगढ़ हाईएस्ट पीक है मध्य प्रदेश का। और इसके साथ ही साथ किस हिल्स में? महादेव हिल्स। और इधर इसका वेस्टर्न एक्सटेंशन क्या कहलाएगा? राज पिपला रेंज। क्या आप लोग ये सब याद हैं? अब मैं आ रहा हूँ आगे, और ये लास्ट में बता रहा हूँ, इसके बाद आप लोग देख लीजिएगा। और ये है महाराष्ट्र, ठीक है। Gawilgarh, Gawilgarh hills, Ajanta hills, Satmala hills, Harishchandra hills and at lastly Balaghat range. यहाँ से दो है हरिश्चंद्र के पास से अगर देखिएगा तो, एक तो कलसुबाई है जो हाईएस्ट पीक है इस महाराष्ट्र का, और एक है महाबलेश्वर, जहाँ से आपका कृष्णा रिवर, भीमा रिवर ये सभी निकलती है। तो इन सभी चीज़ों को आपने देख लिया होगा, मैं दिखा रहा हूँ, देख लीजिए, छोटा कर दिया एक सेकेंड, ठीक है। यहाँ देखिए, इन सब चीज़ों को आप लोग देख लीजिए एक बार। मैंने क्या क्या आप लोगों को बताया, मैंने पासेस बताया आप लोगों को, ये हिमालय के टोटल पार्ट्स बताए एक एक करके। आप लोग इस तरह से कीजिए ना, आप लोग एक काम कीजिए, आप लोग कमेंट बॉक्स में आप लोग गंगा रिवर लिखिए, गंगा रिवर, उसकी हेडिंग, स्लाइस, जितने भी ट्रिब्यूटरीज याद है, जितने भी रिवर्स याद, जितने भी एंट्रीज याद है, सभी को आप लिखिए। उस तरह इंडस रिवर लिखिए, उस तरह आप लोग देखिए इस तरह से लिखिए। आप लोग इंडस रिवर को इस तरह से पूरा उतार के एक बार में लिखिए कि क्या क्या है इस ब्रैकेट में, इंडस रिवर ब्रैकेट में तिब्बत, जम्मू कश्मीर, पाकिस्तान, झेलम, इस तरह ब्रैकेट में लिखिए। आप लोग सारे पिक्स, सारे जितने भी नेशनल पार्क्स हैं, इन सभी चीज़ों को आप लोग लिखिए, ठीक है। इस तरह से आप लोग revision करते रहिए। तब तक के लिए धन्यवाद।